Hi guys, welcome back to Appliance and Lifestyle. आज हम बात करने वाले हैं IFB की TOP LOAD की मशीन के बारे में। ये आपकी T L R D S six point five K G की एक्वा मोड मशीन है और काफ़ी सही मशीन है। ये मैं चार साल से यूज़ कर रहा हूँ। अ, मैं अपने ग्रैंड पेरेंट्स के यहाँ पर आया था तो मैंने सोचा कि एक वीडियो बनाता हूँ इसके लिए, क्योंकि काफ़ी लोग मेरे को डिमांड कर रहे थे TOP LOAD WASHING MACHINE के बारे में। तो मैंने सोचा एक WASHING MACHINE आपको जो ये IFB की है, ट्रस्टेड है, जो हम यूज़ कर रहे हैं चार साल से, अ, उसके बारे में बताऊं। इसके पहले भी हम लोग यही मशीन यूज़ कर रहे थे, बहुत टाइम हमने इसको यूज़ करी। फिर उसके बाद क्योंकि ये अच्छी लग रही थी बहुत, तो हमने फिर से इस मशीन को ख़रीदा। चार साल के बाद हल्का सा रिव्यू में अगर मैं बताऊं, अभी भी ये मशीन आ रही है और आप अभी भी चाहो तो ऑनलाइन मैंने लिंक दे रखा है नीचे, आप वहां से खरीद सकते हो। और चार साल में मेरे को ओवरऑल मशीन में कहीं कोई इशू नहीं लग रहा है, बस ये कि हल्का सा रस्टिंग आ गई है, लेकिन तब भी मेरे को लगता है कि अगले आने वाले चार पाँच साल के लिए और ये मशीन चल जाएगी, कोई इशू नहीं है। चार साल ऑलरेडी हो गए हैं, नाइन ईयर्स की लाइफ तो मैं आराम से इसकी मान सकता हूँ। इसके अंदर आपका वाटर हीटर नहीं है और ये अराउंड 350 टू 360 वाट्स कंज्यूम करती है आपका पर आवर। तो उस हिसाब से अगर आप रेट्स देखोगे, अगर आठ रुपये का रेट आपकी एरिया में है, अगर आठ रुपये पर किलोवाट लगता है, तो एक घंटे अगर ये चलती है मशीन तो सिर्फ आपके तीन से चार रुपये लगेंगे ये मशीन चलाने के। तो RUNNING COST इसकी बहुत ही बहुत ही ज़्यादा कम है। इसके साथ ये WASHING MACHINE जब आप लगाते हो तो आपको सिर्फ सिक्स एम्पियर का प्लग चाहिए होता है, जो मैंने लगा रखा है लेफ्ट साइड में, और एक इनलेट पाइप चाहिए होता है, जो इधर इनलेट पाइप है, और एक आउटलेट जहां पर आप पानी ड्रेन होता है। तो मेनली आपको वो चीज़ अंडरस्टैंड करनी पड़ती है। IFB की ये भी मशीन आ रही है। मशीन्स के साथ, WASHING MACHINES के साथ क्या सीन है कि जैसे फ़ोन्स में टेक्नोलॉजी आपकी चेंज होती चली, चली जा रही है, WASHING MACHINES में ऐसा नहीं है। दस साल पहले भी जो मशीन आ रही थी वो भी अभी जो मशीन, अभी भी अगर आप वो मशीन खरीदते हो तो उनमें ज़्यादा फ़र्क नहीं आया है। बस मेजरली एक दो फ़र्क ये है कि फ़ोन पे ऐप डाल दी है, वाईफाई से कनेक्ट कर दिया है, जिसकी कोई यूज़ नहीं है। आपने शायद मेरी बॉश वाली दूसरी WASHING MACHINE की वीडियो देखी हो, मैंने बॉश खरीदी इस वजह से ओवर LG, because LG और जो दूसरी कंपनीज थी SAMSUNG, ये ज़्यादा गिमिकी थी और मेरे को सॉलिड मशीन चाहिए थी जो एकदम बढ़िया से चले। तो अगर हम इसकी बात करते हैं IFB की WASHING MACHINE के बारे में, तो ये सॉलिड मशीन है। इसका बेसिक मैं स्ट्रक्चर बताता हूँ आपको किस तरह हमने यूज़ करी है और किस तरह इसको हमने देखा है। तो अगर आगे आते हैं तो यहाँ पर हम ये देख सकते हैं कि मेनली सिंपल पावर बटन दबाते हैं तो ऑन हो जाती है मशीन। पावर बटन दबाने के बाद, ऑन होने के बाद आपके यहाँ पर ऑटोमेटिक कुछ फी-, फीचर्स और साइकिल्स दे रखी है जो हमको यहाँ देखनी है। एक्वा कंजर्व क्या होता है, सबसे पहले आपका फीचर कि अगर आपने पानी यूज़ किया है तो ये अपना वही पानी स्टोर कर लेती है और फिर से सेकंड वॉश में वो पानी यूज़ कर लेती है, तो इससे आपका पानी सेव होता है। स्मार्ट सेंस आपका टेक्नोलॉजी वो रहती है, जब आपने यहाँ पर कपड़ों का वेट डाल रखा है तो ये मशीन ऑटोमेटिकली डिटेक्ट करती है कि क्या वेट है और उस हिसाब से ऑटोमेटिकली यहाँ पर टाइम और सेलेक्ट करके यहाँ पर सेटअप कर देती है कितनी देर आपकी साइकिल चलनी चाहिए, रिंस कितनी देर होना चाहिए, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। इसके बाद अगर चलते हैं एक्सप्रेस में, तो एक्सप्रेस आपको डिफ़ॉल्ट थर्टी मिनट वॉश टाइम देती है कि तीस मिनट के आपके तीस मिनट आपके कपड़े धुलेंगे और पूरे आपके कपड़े धुल के क्लियर हो जाएंगे।
आगे बढ़े, जीन्स मोड आपका 76 मिनट्स का रहता है। ऑब्वियसली जीन्स हल्का सा रफ एंड टफ होती है, तो उस हिसाब से अच्छी क्लीन करने के लिए, क्योंकि जीन्स का कपड़ा थिक होता है, ये 76 मिनट्स तक रन करती है। डेलिकेट्स आपके आ गए, वुलन्स वगैरह अगर कुछ होते हैं, वुलन क्लोथ्स या फिर कुछ जैसे स्वेटर्स वगैरह, तो आप उनकी टैग्स बिल्कुल देखिए कि वुलन टैग में आपके कपड़े ख़राब ना हो। जैसे मैंने लास्ट वीडियो में भी बताया था, काफ़ी लोग कश्मीर के और दूसरे जो आपके रहते हैं क्लोथ्स वो भी इसमें डाल देते हैं, और ज़्यादा स्पिन होने की वजह से कभी-कभार जो क्लोथ्स रहते हैं आपके कश्मीर के स्वेटर वगैरह, वो उधड़ने का चांस रहता है। तो डेलिकेट्स को आप ध्यान से देखिए और उनका टैग पढ़िए। टब क्लीन आपका 3 मिनट की साइकिल रहती है, जो टब 3 घंटे की साइकिल रहती है, जो इसको टब पूरा क्लीन कर देती है, जो काफ़ी इफेक्टिव रहता है। प्लस आप डी स्केलिंग भी यूज़ कर सकते हैं टब क्लीन में। मैंने डी स्केलर, स्केलर जो होता है उसका लिंक नीचे दे रखा है। डी स्केलर को सिंपली आपको इधर डिटर्जेंट ड्रॉअर में डालना होता है और डिटर्जेंट ड्रॉअर के साथ हल्का सा सेंटर में डालना होता है। अराउंड 150 ग्राम्स आप डी स्केलर डालोगे तो आपका काम हो जाएगा। तो इसका लिंक मैंने दे रखा है। साढ़े छः किलो की ये मशीन है, साढ़े छः किलो की machine is sufficient for 4 people, उससे ज़्यादा आपको रिक्वायरमेंट नहीं चल, चल पाएगी। प्लस साढ़े छः के जी की इनफ है उतने के लिए। अगर आपके यहाँ 5 से 6 लोग हैं तो आपको 8 के जी की मशीन की रिक्वायरमेंट रहेगी। इसके बाद अगर और फीचर्स अंडरस्टैंड करें तो एयर ड्राई का जो फीचर रहता है आपका, वो आपका एयर ड्राई का फीचर रहता है कि आपके पास अगर मान लो कपड़े हैं और आप अभी और बाहर मानसून वगैरह है तो आप कपड़े इसके अंदर ही रहने दो। इसके अंदर रहने के साथ साथ आप एयर ड्राई का फीचर अगर ऑन कर दोगे तो वो कपड़ों को धो देगा, इन द सेंस कि हल्का सा हवा डालते रहेगा। यहाँ पर आप देख सकते हो इधर टॉप में इधर ऑप्शन दे रखा है, यहाँ से ये एयर लेता है और अंदर आपके कपड़ों को घुमाते रहता है और ड्राई करते रहता है। तो ये बहुत कूल फीचर लगता है मेरे को, जो इसी मशीन में आता है, बहुत सारी अदर कंपेटिटर्स की मशीन में नहीं आता। तो ये IFB की एक बहुत सही चीज़ है। इसके साथ स्टार्ट स्टॉप आप कर ही सकते हो मशीन को बीच में। डिले फंक्शन मेरे को बहुत कूल लगता है। मैं यूजुअली क्या करता हूँ कि जब भी रात को मैं अपने कपड़े इसमें डाल देता हूँ और 10 घंटे का डिले फंक्शन या फिर जैसे 2 घंटे का डिले, 3 4 5 घंटे का डिले फंक्शन लगा देता हूँ। जैसे मान लो मेरे को सुबह 8 बजे अपने कपड़े चाहिए तो मैं रात को 10 बजे डालता हूँ और 10 घंटे का डिले फंक्शन लगा देता हूँ। तो उससे क्या होता है कि सुबह 10 घंटे के बाद मेरे को WASHING MACHINE चल के मिलती है और मेरे को कपड़े रेडी मिलते हैं। तो वो बहुत सही चीज़ रहती है। उसके बाद देखें तो आप ऑटोमेटिकली भी सेटअप कर सकते हैं कि आपको कितनी देर अपनी कपड़े धोने हैं, कितनी देर सेटिंग करनी है, तो वो आप खुद अंडरस्टैंड कर सकते हैं और यहाँ पर सेटअप कर सकते हैं। जैसे कि मान लो आपने मशीन ऑन करी और मशीन ऑन करने के बाद आपको वॉश करना है सोलह मिनट या फिर अट्ठारह मिनट, बीस मिनट ही कपड़े धोने हैं और रिंस लगानी है, एक साइकिल दो साइकिल रिंस की लगानी है या तीन साइकिल रिंस की लगानी है, तो वो आप इधर से सेट कर सकते हो। ये fully automatic front load washing machines में नहीं है। तो मेरी WASHING MACHINE जो बॉश वाली है उसमें ये फीचर नहीं है। उसमें पंद्रह मिनट धो सकते हो, तीस मिनट धो सकते हो, लेकिन ऐसे सेटिंग पूरी नहीं कर सकते। तो स्पिन साइकिल भी इधर लगा सकते हो और टाइम डिले भी आप सेटअप कर सकते हो। तो टोटल 57 मिनट्स में जो मैंने अभी सेटअप किया है वो हो जाएगा।
कपड़ों के लोड के हिसाब से आप इधर वो भी चूज़ कर सकते हो कि कितना पानी होना चाहिए, फुल फिल रहे, सिर्फ सिक्स तक फिल हो, इन द सेंस छः लीटर तक अप्रॉक्सीमेटली, या चार लीटर या दो लीटर। तो उस हिसाब से ये आपका पानी भी सेटअप करता है कि आपको कितना पानी इसमें चाहिए। तो यही मैं बताना चाह रहा था। मशीन काफ़ी सॉलिड है, आप इधर डिटर्जेंट डाल सकते हो और डिटर्जेंट के साथ ही अगर देखो इधर देखें अगर, तो इधर आपका वाटर सॉफ्टनर है, जहाँ पर आप वाटर सॉफ्टनर यहाँ पर सॉफ्टनर डाल सकते हो। ये हल्का सा खुलने में टाइट हो रहा है, लेकिन आप इधर अगर आपका वो रहता है कोई भी जैसे फैब्रिक सॉफ्टनर वगैरह डालना है, वाटर सॉफ्टनर डालना है, तो आप वो वाटर सॉफ्टनर इधर डाल सकते हो। उससे आपका बेनिफिट रहेगा कि आपका पानी सॉफ्ट वाटर अंदर जाएगा और हार्ड वाटर से आपका सॉल्ट्स इसमें जमा नहीं होंगे। इसके अलावा एक और लास्ट चीज़ जो मैं बताना चाहूँगा, इधर एक फ़िल्टर रहता है इसका, जो भी फ़िल्टर आप क्लीन कर सकते हो रेगुलरली। ये काफ़ी लोगों को पता नहीं होता, स्टार्टिंग में ध्यान नहीं देते हैं, लेकिन ये काफ़ी सही चीज़ है। यहाँ पर फिल्टर रहता है जिसको आप अंडरस्टैंड कर सकते हो। तो मेजरली मैं यही बताना चाहता था, IFB की मशीन काफ़ी सॉलिड है और आप अंडरस्टैंड कर सकते हो, इसको खरीद भी सकते हो। मैंने पूरा ओवरव्यू दे दिया है, नीचे लिंक भी दिए है डिस्क्रिप्शन में, जिससे कि आप इसको परचेज कर सको चाहो तो। लास्टली सभी WASHING MACHINE में चाइल्ड लॉक फीचर रहता है। अगर आप रिंस और स्पिन को तीन सेकंड दबाओगे तो इसमें चाइल्ड लॉक का भी फीचर आपका एक्टिवेट हो जाएगा। ओवरऑल बढ़िया लगती है। हमने ये कवर भी ले रखा है और स्टैंड भी ले रखा है, तो मैं इसके साथ स्टैंड और कवर का भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वो दोनों चीज़ें बढ़िया रहेंगी। IFB के साथ मेरे को Bosch वाली मशीन भी काफ़ी सही लगती है, जो जिसका मैंने Top LOAD वाला मशीन का बनाया था पूरा, तो आप उसको अंडरस्टैंड कर सकते हो। ये उसकी कंपैरिजन में हल्की सी बल्कि है और बड़ी है, तो आप साइज़ बिल्कुल देख लेना जब भी आप WASHING MACHINE ले रहे हो तो, क्योंकि डायमेंशन मैटर करते हैं, जगह कम होती है काफ़ी घरों में। सो दैट्स अबाउट इट। अगर वीडियो पसंद आई हो तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें मेरी वीडियो को। कोई भी डाउट्स हैं तो कमेंट्स में आप मेंशन कर सकते हो नीचे, जिससे कि मैं आपके क्वेरीज को रिजॉल्व कर सकूं। And thank you so much for watching. Signing off Siddhant Goyal from this YouTube channel.